Hello प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? Sahil Express आपकी टाइम पर आ चुकी है, आउटर पे खड़ी थी, तो आइएगा स्टार्ट करते हैं आज के इस खूबसूरत से सेशन को। प्रॉफिट लॉस हम पढ़ रहे हैं और काफी अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, वो भी ईमानदारी के साथ में, क्योंकि बहुत अच्छा टॉपिक है, बहुत ज्यादा पूछा जाता है पेपर में, आप लोग ये सब जानते हैं बातें, ठीक है। तो लाभ और हानि पर बेस्ड है Sahil Express आप लोगों के लिए। रणनीति सटीक है, हम टॉपिक वाइज के साथ साथ मैं हल्की फुल्की आपको थ्योरी भी बताकर चल रहा हूं, जिससे कि आप चीजें कवर कर पाएं। और सिलेक्शन आप मैक्सिमम हमारे यहाँ से ही सिलेक्शन जाएंगे, ये आपको मैं पहले ही बता देता हूं। सत्तर के बजाय सौ दिन भी हो सकते हैं, तो आपको उसमें टेंशन नहीं लेनी है। साथ के साथ हरीश एक्सप्रेस सुबह नौ बजे, दस बजे आकाश एक्सप्रेस और ग्यारह बजे Sahil Express चलती है। यहाँ साइंस चलती है, यहाँ रीजनिंग चलती है और यहाँ मैथ्स चलती है आप लोगों की। आप लोगों के लिए फ्री प्रैक्टिस भी चल रही है यूट्यूब पर, जहां मिक्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, साथ के साथ में आपको एएलपी से रेलवे से रिलेटेड ऑल क्वेश्चंस एग्जाम वाली फीलिंग के साथ में रेगुलर तीन बजे कैच द मैथ, छह बजे कैच द रीजनिंग और दस बजे कैच द साइंस, ये रेगुलर सेशंस भी आप लोगों के चल रहे हैं यूट्यूब पर। तो बस आप फॉलो करिए, आपकी चीज, चीजें बहुत सारी हैं। अगर आपका बेसिक कमजोर है तो आप हमारे साथ हमारे फाउंडेशन में भी जुड़ सकते हैं। ये अपना टेलीग्राम चैनल है। साथ के साथ में अगर आप इनमें से कोई भी एग्जाम की तैयारी अभी से करना चाहते हो, क्योंकि अभी से तैयारी करोगे तो ही सिलेक्शन होगा, और तैयारी करनी है अपन को सॉलिड वाली। हाँ, टेम्परेरी तैयारी से सिलेक्शन अब नहीं हो सकता, क्योंकि आपको पता है टेम्परेरी तैयारी से टेम्परेरी नंबर आते हैं। तो परमानेंट नंबर लाने के लिए आप रेलवे रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच से जुड़ सकते हैं, और आपको ये ऑफर में आपको अपनी एप्लीकेशन पर मिल रहा है, ठीक है। Quick tricks by Sahil sir पर सभी एग्जाम्स के लिए एक ही बैच है। Quick tricks by Sahil sir application पर जाइए और पढ़ाई करिए, ठीक है। टेस्ट सीरीज में टेस्ट सीरीज ले सकते हैं आप। चलिए, अब ये अठहत्तर नंबर क्वेश्चन पर थे हम लोग। चलिए स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को करना। क्या इसके, इसका तरीका आपके पास है, किस तरह से मैं समझाऊंगा वो बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा। चलिए पहले एक बार आप कोशिश करें। एक दुकानदार अपने माल का एक चौथाई हिस्सा भाई बीस परसेंट के लाभ पर, अन्य एक चौथाई पच्चीस परसेंट के लाभ पर और अन्य एक चौथाई दस परसेंट के लाभ पर। तो कहने का मतलब ये है कि सभी के जो एक चौथाई, एक चौथाई, एक चौथाई, एक चौथाई चार हिस्सों में बांट दिया, यानी कि जो सभी का क्रय मूल्य है वो एक तरीके से बराबर है। तो यहाँ डायरेक्टली आप लगा सकते हो कि यहाँ बीस परसेंट का लाभ हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर क्या हो रहा है सर, पच्चीस परसेंट का लाभ हो रहा है, बहुत बढ़िया। यहाँ पर दस परसेंट का लाभ हो रहा है, बहुत बढ़िया, और यहाँ पर हानि हो रही है, बहुत बढ़िया। तो भाई इससे कितना आसान हो गया देखो क्वेश्चन। तो सर जी आपने देखा सर बीस एकम बीस, पच्चीस एकम पच्चीस, दस एकम दस, और माइनस का पाँच, तो यहाँ अल्टीमेटली केक कटेगी, सब में बटेगी तो चार आ गया। तो ये हो गया सर तीस और बीस, पचास बटे चार, पचास बटे चार को हम क्या बोलेंगे, बारह पॉइंट पाँच परसेंटेज। क्या बोलेंगे भाई, बारह पॉइंट पाँच परसेंटेज बोलेंगे, साढ़े बारह। नॉर्मली ये क्वेश्चन बच्चा अगर करने जाता है तो उसको लगता है काफ़ी टाइम, क्योंकि वो एक्स मान रहा है, सौ मान रहा है, क्या मान रहा है, क्या नहीं मान रहा है, बहुत प्रॉब्लम है, बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाते हैं। बट ये जो प्रोसेस हम आपको बता रहे हैं ये सबसे आसान प्रोसेस है, ठीक है। चलिएगा, आइए अगला प्रश्न आपके सामने ये लीजिए, करके बताते हैं आप लोग, आराम से करिए। चलिए, एक निर्माता अपने उत्पाद को 10 परसेंट के लाभ पर डिस्ट्रीब्यूटर को बेचता है, डिस्ट्रीब्यूटर उसे 5 परसेंट के लाभ पर रिटेलर ग्राहक को बेचता है। तो ये कौन सा रूल है, कौन सा रूल है आपका? वही वाला रूल है ये तो सर। क्वेश्चन क्वेश्चन को पढ़कर समझ में आ जाना यही अच्छा लगता है। मैन्युफैक्चरर होलसेलर यानी कि डिस्ट्रीब्यूटर को दे रहा है और डिस्ट्रीब्यूटर आपके कस्टमर को दे रहा है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटर किसको दे रहा है, कस्टमर को दे रहा है, ठीक है। चेन रूल है भाई, यहाँ दस परसेंट के प्रॉफिट पर डिस्ट्रीब्यूटर को जा रहा है, यहाँ पाँच परसेंट के प्रॉफिट पर ग्राहक को जा रहा है। तो दस से ग्यारह, बीस से इक्कीस, तो ये रेशो जो आता है ये दो सौ मैन्युफैक्चरर और कस्टमर के बीच का रिलेशन है। तो ग्राहक के लिए क्रय मूल्य इतना है, तो निर्माता के लिए लाभ का निर्धारण कीजिए। अभी निकाल देते हैं, पहले देखिए ग्राहक ये है और ये ग्यारह हजार पाँच सौ के बराबर है, ठीक है भाई। ग्यारह इंटू इक्कीस करेंगे तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ के बराबर है मेरे हिसाब से। तो अभी कट जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात ही नहीं है। तो देखते हैं, एक रेशो की वैल्यू हो जाएगी ग्यारह हज़ार पाँच सौ बटे ग्यारह इंटू इक्कीस और इंटू दो सौ कर लो, इंटू दो सौ, ये आपका आ गया सीपी आ गया, आ गया कि नहीं आ गया सीपी? ये ये दो सौ रेशो की वैल्यू भी मैंने वहां निकाल दी। अब आपको बताना है कि लाभ निकालना है मैन्युफैक्चरर का, तो केवल इसका दस परसेंट निकाल दो सर, दस बटे सौ, दो जीरो से दो जीरो चला गया और ये हो गया सर दो सौ तीस डबल जीरो, दो सौ तीस डबल ज़ीरो, दो सौ तीस ट्रिपल ज़ीरो हो जाएगा एक तरीके से। दो सौ तीस का ज़ीरो आ जाएगा, हाँ, बटे ग्यारह गुणा इक्कीस, मुझे लगता है पॉइंटों में जाने वाला है। हाँ, ये आंसर है आपका। अब डिवाइड करो पूरा, तो आई थिंक मेरे को लगता है कि आ, लगभग ये आ रहा है 231 के आसपास, और अगर आप 231 का भाग इसमें दे रहे हो तो 99 के आसपास आंसर आएगा। कॉमन सेंस है। हम्म। सर मुझे मैथ बिल्कुल नहीं आता, क्या करूं? मतलब इसका जवाब तो बहुत कठिन है देना कि आप क्या करोगे अगर आपको मैथ नहीं आता तो। हाँ ठीक है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, काफ़ी पेपरों में पूछा जाता है और इस तरह की कैलकुलेशन हल्की फुल्की आ जाती है आपके पास में। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये लीजिए। अब ये एक ये आसान टाइप भी बनता है आपके रेलवे में कि 33 पेनों का क्रय मूल्य 30 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है। 33 पेनों का जो क्रय मूल्य है 30 पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है, ठीक है। सीपी और एसपी का जो रेशो है वो हो गया भाई 10 से 11, तो आपका जो परसेंटेज प्रॉफिट हो जाएगा एक बटे दस गुणा सौ, यानी कि टेन परसेंट हो जाएगा। तो सर इसमें बिल्कुल लीनियर बनता है क्या? बिल्कुल लीनियर बनता है, ठीक है, कोई इसमें परेशानी नहीं होनी चाहिए आपको, लीनियर बिल्कुल बनेगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, एक बार आप इसे करके बताइए। पैंतीस पेनों का क्रय मूल्य पच्चीस पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है। पैंतीस पेनों का क्रय मूल्य पच्चीस पेनों के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो सीपी और एसपी का जो रेशो आ रहा है वो कितना निकल कर आ रहा है, पचम पच्चीस, पाँच सत्ते पैंतीस, तो प्रॉफिट कितना आ रहा है, दो का प्रॉफिट है पाँच के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, यानी कि फोर्टी परसेंट हो जाएगा भाई। अब ये तो इसी कर पा रहे हो आप। अगला क्वेश्चन करके दिखाओ चलो।
पांच वस्तुओं का विक्रय मूल्य चार वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है। तो ये सिंपल इक्वेशन बनाना तो आ ही जाएगा आपसे। तो यहां से एसपी और सीपी का जब रेशो आप निकालोगे तो ये कितना निकल कर आ रहा है, चार बटे पाँच। तो कितने का लॉस नजर आ रहा है, एक का, पांच के रेस्पेक्ट में गुणा सौ। तो ये जो लॉस है ये ट्वेंटी परसेंट का लॉस हो गया, ट्वेंटी परसेंट। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिया मैंने कि चौबीस वस्तुओं को बेचने पर नौ वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। ये वैसा ही कॉन्सेप्ट है जो मैंने थ्योरी में करवाया था। अब आप में से कौन सही करता है देखते हैं। अब कभी भी ऐसी चीजें आ जाए कि भाई कितने वस्तुओं के आदान प्रदान की बात की गई है, चौबीस वस्तुओं को बेचने पर बात की गई है, और क्या हो रहा है उससे नौ वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। तो जो हानि होती है, जो लॉस होता है, वो लॉस बराबर आपका होता है क्रय मूल्य माइनस का विक्रय मूल्य। और क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य किसका विक्रय मूल्य, भाई नौ वस्तुओं के क्रय मूल्य, नौ वस्तुओं के क्रय मूल्य बराबर किसका, चार चौबीस वस्तुओं के आदान प्रदान का। तो क्या हो रहा है भाई, हानि हो रही है, तो इसलिए सीपी माइनस का एसपी होगा। तो यहां से निकल कर आ रहा है सर चौबीस का सेलिंग प्राइस। अब आप चौबीस में से नौ घटा देते हो तो ये कितना हो गया, पंद्रह का कॉस्ट प्राइस। एसपी और सीपी का जो रेशो आ रहा है वो तीन पंजे पंद्रह और तीन अट्ठे चौबीस आ रहा है। तो तीन का आपको लॉस मिलेगा, आठ के आपको रेस्पेक्ट में मिलेगा गुणा सौ। तीन का लॉस है, आठ के रेस्पेक्ट में गुणा सौ। देखिए कोई गड़बड़ तो नहीं है। हम्म, क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, हम्म, पंद्रह और नौ चौबीस, ठीक है, और तीन पंजे पंद्रह, तीन अट्ठे चौबीस, बिल्कुल ठीक है, तो बिल्कुल ठीक है। तो क्या सर ऑप्शन गलत है? हाँ डेफिनेटली ऑप्शन गलत है, डेफिनेटली ही ऑप्शन गलत है। यानी कि आपका जो राइट आंसर होगा वो thirty seven point five percent के लॉस को बताएगा। किसको बताएगा? Thirty seven point five percent के लॉस को बताएगा ये आंसर। ठीक है भैया, चीज़ें क्लियर हो गई आप लोगों को। एक बार हाँ या ना में जवाब दे दीजिए और थम्स अप कर दीजिए कि बो-, बो-, बोले सर अच्छे से क्लियर हो रहा है, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है ना? वेरी गुड। चलिए, हाँ सबके लिए है। सीबीटी टू की बात करें, सीबीटी वन की बात करें, ये तो एक तरीके से आपका एक कह सकते हैं कि टारगेट कोर्स कवर हो रहा है। ये आपको किसी पेड बैच में भी नहीं मिलेगा इतना जितना मैं आपको करवा रहा हूँ। हाँ ये मैं बोल रहा हूँ मेरा तजुर्बे के साथ में, ठीक है। फाउंडेशन अगर आपका बेसिक क्लियर है तो और ज़्यादा मजा आएगा इसको करने में। अगर क्लियर नहीं है तो समय से कर लेना, सबको लेना है फाउंडेशन तो। चलिए अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, देखिए कैसे करते हैं, दिखाओ।
एक दुकानदार को 10 मीटर कपड़ा बेचने पर 2 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो 2 मीटर कपड़े के विक्रय मूल्य के बराबर आपका लाभ होता है और 10 मीटर कपड़ा आपने बेचा है, तो आपको जब लाभ हो रहा है तो आपका विक्रय मूल्य माइनस का क्रय मूल्य होगा कि नहीं होगा बता दो। तो 10 का सीपी बराबर आपके किसके बराबर हो जाएगा, 8 के एसपी के बराबर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। तो सीपी और एसपी का जो रेशो है वो किसके बराबर हो जाएगा भाई, चार बटे पांच के बराबर हो जाएगा आपका। तो यहाँ से जो आपका प्रॉफिट बन रहा है वो एक का प्रॉफिट बन रहा है, 4 के रेस्पेक्ट में बन रहा है, गुणा 100 करने पर बन रहा है, यानी कि 25% बन रहा है। कितना बन रहा है, 25% आपका बन रहा है, 25% आपका प्रॉफिट बन रहा है। ऐसे आपको ये क्वेश्चनों को करना है। किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है, क्योंकि जितनी प्रोडक्ट पर डीलिंग हो रही है उस डीलिंग के बाद में जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होता है वो यहाँ मेंशन होगा आपको कि भाई इतने मीटर का प्रॉफिट है या इतने मीटर का लॉस है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने देखो, उसी पर बेस्ड है कि एक दर्जन बॉल को बेचकर एक दुकानदार ने चार बॉल पेन के, एक, एक दर्जन बॉल पेन को बेचकर चार बॉल पेन के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ निकाला। तो बताओ, हर, हर टाइप टू टाइप आपका क्लियर हो रहा है, करिए। एक दर्जन बॉल पेन को बेचकर, एक दर्जन मतलब 12 बॉल पेनों को बेचा है, अब प्रॉफिट हो रहा है 4 बॉल पेन के सेलिंग प्राइस के इक्वल प्रॉफिट हो रहा है, तो 12 का सेलिंग प्राइस माइनस 12 का कॉस्ट प्राइस। ठीक है, चलिए तो यहां पर कितना हो जाएगा भाई, 12 का कॉस्ट प्राइस, 12 का कॉस्ट प्राइस बराबर 8 का सेलिंग प्राइस। तो सीपी और एसपी का जो रेशो है चार दूनी आठ और चार तिया बारह, तो कितने का प्रॉफिट है, एक का, दो के रेस्पेक्ट में गुणा 100, तो 50% का प्रॉफिट आपके सामने हो जाएगा, 50% का प्रॉफिट हो जाएगा। क्लियर हो रहा है भाई, मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा? आप बिल्कुल हाँ या ना में जवाब दे सकते हैं और लाइक शेयर भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखो फिर से आपके सामने है, देखते हैं कौन करके दिखाता है।
बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर आठ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। तो आठ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है बहत्तर वस्तुओं को बेचने पर। हानि होने का मतलब आप जानते हैं सीपी माइनस का एसपी। तो यहाँ लॉजिक कितना निकल कर आ रहा है सर? बहत्तर का सेलिंग प्राइस बराबर, सॉरी अस्सी अस्सी selling price is equal to चौंसठ का सीपी। एसपी और सीपी का जो रेशो है आठ आटू चौंसठ, या कह सकते हैं सोलह चौकी चौंसठ और सोलह पंजे अस्सी। चलिए, तो आपका जो लॉस आ रहा है वो कितना लॉस आ रहा है? एक का लॉस आ रहा है पांच के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, यानी कि ट्वेंटी परसेंट। अब देखो, अब यहाँ लॉस तो आ रहा है, बट यहाँ लॉस जो आएगा वो ट्वेंटी परसेंट का आएगा, ठीक है। और देख लो कोई गड़बड़ तो नहीं हुई है। बेहतर वस्तुओं की बेच रहे हो, दस वस्तु, आठ वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है, बहत्तर सीपी माइनस बहत्तर एसपी, ठीक है। अब यहां हम देखेंगे कि ये अस्सी हो गया, ये आपका, हाँ तो अस्सी और बहत्तर हो जाएगा ना, यहाँ गड़बड़ कर दी ना आपने, ये अस्सी और बहत्तर सीपी होगा, तो ये हो जाएगा सर आठ नाम बहत्तर और आठ ढाई अस्सी, कितने का आ रहा है? <coughs> एक बटे दस, दस परसेंट जिनका आंसर है वो उचित है, वो सही किया है सबने, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखेंगे भाई, देखिए कौन आंसर देता है। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं सारे।
यदि किसी वस्तु पर मिलने वाला लाभ विक्रय मूल्य का एक बटे पांच है तो जो प्रॉफिट है वो विक्रय मूल्य का है। अच्छा, प्रॉफिट जो है वो विक्रय मूल्य का है, सेलिंग प्राइस का है। कौन? प्रॉफिट। तो परसेंटेज लाभ क्या होगा? तो अगर एक आपका प्रॉफिट है, सेलिंग प्राइस आपका पांच है, तो कॉस्ट प्राइस क्या होगा बताओ? चार ही होगा निश्चित तौर पर। क्यों? क्योंकि एक का प्रॉफिट होना चाहिए ना। तो आपका एक का प्रॉफिट हमेशा सीपी के रेस्पेक्ट में निकाला जाता है, तो वास्तविक लाभ प्रतिशत ज्ञात कीजिए, 25% आ रहा है, 25%। ठीक है। हाँ, ये जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं ये सब आपके एएलपी में आए हुए हैं या आ सकते हैं या आने वाले हैं, ये तीनों चीजें संभव हैं जितने भी क्वेश्चंस मैं करा रहा हूं। तो आप लोग अगर ये कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप एएलपी निकाल लेंगे। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न। तैंतीस पुस्तकों का क्रय मूल्य उतना ही है जितना एक्स पुस्तकों का विक्रय मूल्य है। तैंतीस पुस्तकों का क्रय मूल्य इतना ही है जितना एक्स पुस्तकों का विक्रय मूल्य है। ठीक है, अच्छी बात है। अब लाभ दस परसेंट है, दस परसेंट लाभ होता है दस से ग्यारह, यानी कि ये अगर आपका कॉस्ट प्राइस है तो ये आपका सेलिंग प्राइस होगा। ठीक है भाई, तो यहां से अगर आप सीपी और एसपी का रेशो लिखोगे, जो कि इक्वेशन के हिसाब से लिखोगे, तो वो एक्स बटे तैंतीस होगा, जिसे आप अनुपात लाभ के हिसाब से लिखोगे तो दस से ग्यारह होगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी निकल कर आ गई, तीस। तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। तो बराबर करना पड़ेगा आपको। ठीक है, तो आराम से आपका सवाल हो जाएगा, जवाब मिल जाएगा आपको। ठीक है भैया। हाँ, अगला प्रश्न देखिए कि 26 गेंदों को इतने में बेचने पर 8 गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। ये वही टाइप है, और मैं आपको कहता हूं कि आपकी जो अप्रोच होगी, वो आपकी अप्रोच जो होने वाली है वो अप्रोच भी वैसी ही रहने वाली है जैसा अभी तक आप कर रहे थे। केवल आप अनुपात तक ले जाओ बस, कि भाई एसपीसीपी का रेशो ये है, बस इतना बता दो, उसके बाद आगे मैं बताऊंगा आपको।
अप्रोच देखिए आप कि 26 गेंदों को बेचने पर 8 गेंदों के क्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। तो 8 बॉल के कॉस्ट प्राइस के इक्वल अगर आपका लॉस हो रहा है, ये कब हो रहा है? 26 गेंदों को बेचने पर। तो हानि हो रही है ना, तो हानि यानी कि कॉस्ट प्राइस, हानि यानी कि कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस घटा दीजिए। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि 26 गेंदों का जो आपका सेलिंग प्राइस है वह आपके 18 गेंदों के कॉस्ट प्राइस के इक्वल है। अभी तक कोई दिक्कत? एसपी और सीपी का रेशो आप निकालोगे तो दो नाम 18 और 13, यहाँ तक किसी को कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलो सर अच्छी बात है। अब बोला जा रहा है सर इतने में बेच रहा है, इतने में बेच रहा है ना, तो 9 बराबर इतने रुपए में टोटल गेंदों को बेच रहा है। तो 9 से भाग किया हमने तो 15 नंबर 135, तो खरीदा कितने में? 13 गुणा 150 में। ये सभी गेंदों का कॉस्ट प्राइस है, सभी गेंदों का कॉस्ट प्राइस है ये। तो एक गेंद का कितना? 26 का भाग दे दो, तो जैसे ही 26 का भाग दोगे तो ये हो जाएगा sir seventy five rupees, seventy five rupees. तो जैसे ही 26 का भाग दोगे तो 75 आंसर आ जाएगा। क्लियर है भाई? तो आप चाहे तो पूरा पूरा निकाल लो, फिर लास्ट में एक गेंद के ऊपर बात करनी है तो 26 गेंदों पर ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, डायरेक्ट भाग कर दे सकते हो। अगला क्वेश्चन करिए आराम से। एक कलम को 26 रुपए में बेचने पर एक आदमी उसके क्रय मूल्य के एक बटे चौदह भाग की हानि होती है। क्रय मूल्य के एक बटे चौदह भाग की हानि होती है।
तो अगर आपका क्रय मूल्य आपका चौदह है तो हानि हो रही है एक की, तो तेरह आपका क्या है, सेलिंग प्राइस है। तो छब्बीस रुपये में बेच रहे हो ना आप, तो खरीदा कितने में था, अट्ठाईस में, अट्ठाईस रुपये में खरीदा था। कितने रुपए में खरीदा था, अट्ठाईस रुपये में खरीदा था। कितने में खरीदा था, अट्ठाईस रुपये में खरीदा था। डी ऑप्शन आपका राइट आंसर आ चुका है। क्लियर है भाई। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया मैंने, ये लीजिए करके बताइए आप लोग। राम एक वस्तु को बेचकर तीस परसेंट का लाभ कमाता है, इसे क्रय मूल्य के स्थान पर यदि विक्रय मूल्य पर गणना की जाए तो क्या होगा। तो तीस परसेंट का लाभ कमा रहा है, यानी कि तीन बटे कितना हो गया, दस हो गया आपका। यानी कि ये अगर आपका कॉस्ट प्राइस है तो ये आपका क्या होगा, प्रॉफिट होगा। मैं वही वाली बात कहता हूं कि भैया अगर दस आपका कॉस्ट प्राइस है और तीन अगर आपका प्रॉफिट है तो सेलिंग प्राइस आपका क्या होने वाला है बता दो। तो सेलिंग प्राइस की गणना करिए, जब क्रय मूल्य के स्थान पर यदि विक्रय मूल्य पर गणना की जाए तो सेलिंग प्राइस आपका तेरह होगा। तो अगर आपके लाभ की गणना करवानी है तो तीन का प्रॉफिट तेरह के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, तो आपका जो आंसर होगा वो होगा तीस पॉइंट जीरो सात। ये है गजब का क्वेश्चन, और हर क्वेश्चन में क्वालिटी है, पढ़ने वाले बच्चे को ये चीजें समझ में आती हैं हमेशा, क्योंकि मैं आपको फिर बोलता हूं कि कंपटीशन काफी अच्छा रहने वाला है, काफी तगड़ा रहने वाला है, लेकिन सिलेक्शन उन्हीं बच्चों का होगा जो रेगुलर मेहनत करेंगे। अगर आप इररेगुलर मेहनत कर रहे हो तो हो ही नहीं सकता है, ये बात ध्यान रखना। तो बस आप लगे रहो, मेहनत करते रहो। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइए क्या जवाब आप देने वाले हैं।
यदि किसी लेन देन पे हुई हानि विक्रय मूल्य के एक बटे पांच के बराबर है, फिर से वही वाली बात की जा रही है कि हानि है और विक्रय मूल्य के, तो विक्रय मूल्य पांच है, हानि आपकी एक है, तो क्रय मूल्य क्या होगा? विक्रय मूल्य पांच है, हानि एक है, तो क्रय मूल्य क्या होगा? तो क्रय मूल्य आपका छः होने वाला है, हानि होगी तो, तो आपका जो लॉस है वो एक बटे छः गुणा सौ यानी कि सोलह पॉइंट छियासठ होगा, डी ऑप्शन सोलह पॉइंट छियासठ।
व्हाट्सएप करो उसको स्क्रीनशॉट ले।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए आप लोग, आराम से करिए। किसी वस्तु का विक्रय मूल्य नौ सौ रुपये है और चालीस परसेंट की छूट है। अब एमआरपी की बात आ गई, अब यहां से आपका एमआरपी में संतुलन बन जाता है। कई लोग सोचते हैं कि सर एमआरपी पर ही देखो डिस्काउंट जो होगा, डिस्काउंट, डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पर दिया जाता है, डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पर दिया जाता है, डिस्काउंट हमेशा एमआरपी पर दिया जाता है। अगर आपकी एमआरपी, अगर आपकी एमआरपी हंड्रेड परसेंट है, अगर आपकी एमआरपी हंड्रेड परसेंट है, चालीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, चालीस परसेंट का डिस्काउंट दे दिया, तो सिक्सटी परसेंट आपका क्या हो गया, सिक्सटी परसेंट आपका क्या हो गया, आपका सेलिंग प्राइस हो गया। चालीस परसेंट डिस्काउंट दे दिया तो सिक्सटी परसेंट आपका सेलिंग प्राइस हो गया, जो कि किसके बराबर है, नाइन हंड्रेड रुपीज के बराबर है। चालीस परसेंट का डिस्काउंट यानी कि सिक्सटी, सिक्सटी परसेंट आपका ये हो गया। तो हंड्रेड परसेंट की अगर आप वैल्यू करोगे तो आपका जो जवाब होगा वो पंद्रह सौ आ जाएगा, यानी कि पंद्रह सौ रुपये आपका क्या बनेगा, आपका एमआरपी बन जाएगी, पंद्रह सौ रुपये आपकी एमआरपी हो जाएगी। हंड्रेड परसेंट की वैल्यू फिफ्टीन हंड्रेड जो होगी वो आपकी एमआरपी हो जाएगी। भाई अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, लाइक शेयर में कसर मत छोड़िए, क्वालिटी देने में मैं नहीं छोड़ूंगा, ये बात ध्यान रखना। रेगुलर आप पढ़ रहे हो, तीन बजे कैच द मैथ होता है, बस पढ़ाई करो ना यार, ठीक है। फाउंडेशन जिन्होंने ज्वाइन नहीं किया वो सबको करना है। क्यों करना है? क्योंकि चीजें क्या है बहुत बहुत ज्यादा होती हैं, हर एग्जाम के हिसाब से वेरी करती हैं, तो सब कुछ वहां मिल जाएगा आपको। चलिए, कई दफा अब alp को टारगेट कर रहे हैं तो हम alp के रेस्पेक्टिव क्वेश्चंस आपको करा पा रहे हैं। अब इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए आप लोग कृपया करके।
अब देखो एमआरपी दे रखी है भैया साढ़े तीन सौ रुपया, दुकानदार द्वारा दी जाने वाली छूट दस परसेंट है, तो अगर साढ़े तीन सौ रुपया एमआरपी है और छूट आपकी दस परसेंट है तो दस परसेंट अगर आप छूट निकालोगे तो कितना हो गया, पैंतीस रुपए का डिस्काउंट। कितने रुपए का, पैंतीस रुपए का। तो तीन सौ पचास में से अगर आप पैंतीस को घटा रहे हो यानी कि आप कितने में बेच रहे हो, तीन सौ पंद्रह रुपए में, तीन सौ पंद्रह में उसको सेल आउट कर रहे हो आप लोग। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर देता हूं, जवाब देना आपका काम है, मेरा काम आपको समझाना। करिए। एक अंकित मूल्य पर तीस परसेंट की छूट देने के बाद इतने में बेचा जाता है, तो तीस परसेंट की छूट दे रहे हो यानी कि दस से तीन की छूट यानी कि सात। अब सात बराबर आपका कितना है, चार सौ पचपन है, तो यहाँ हम देखेंगे सर सात छः बयालीस है और सात पंजे पैंतीस है, यानी कि वस्तु का जो आपका अंकित मूल्य है वो छः सौ पचास रुपये है। छः सौ पचास छः सौ पचास रुपये आपकी उसकी क्या हो जाएगी भाई, अंकित मूल्य एमआरपी हो जानी है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये लीजिए, अब ये आने ही है, अब ये लाजमी है ये क्वेश्चंस। देखिए अब एक कुर्सी का जो अंकित मूल्य है वो दस परसेंट की छूट के बाद इतने में बेचा जाता है, दस परसेंट की छूट के बाद इतने में बेचा जाता है, यानी कि नाइन्टी परसेंट अगर आपको सेल करना है तो वो सात सौ बीस के बराबर है। हंड्रेड परसेंट की जो वैल्यू आपकी हो जाएगी वो आठ सौ के बराबर हो जानी है। ठीक है, हंड्रेड परसेंट की वैल्यू। तो कुर्सी का क्रय मूल्य इतना है छः सौ चालीस रुपये, तो उसे अंकित मूल्य पर छः सौ चालीस रुपये में खरीदा है और उसे एमआरपी पर बेचने की बात कर रहे हो तो कितने का प्रॉफिट है, एक सौ साठ का प्रॉफिट एक सौ छह सौ चालीस के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, यानी कि सर जी आंसर जो निकल कर आएगा वो पच्चीस परसेंट निकल कर आने वाला है, ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका आंसर निकल कर आने वाला है। किसी को कोई परेशानी तो नहीं है? चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिए करके बताइएगा।
वस्तु को अंकित मूल्य के 20% के छूट के बाद में 120 में रुपए में बेचा जाता है। तो 20% की छूट के बाद में, तो 20% की छूट के बाद में यानी कि 80% में, 80% पर अगर आप उसको बेच रहे हो तो 120 रुपए में उसको बेच दो आप। 120 में अगर उसको बेचोगे तो यहाँ से 100% की वैल्यू कितनी निकल कर आ जाएगी, आठ एकम आठ और आठ पंजे चालीस, डेढ़ सौ रुपया निकल कर आ जाएगी। कितने रुपए, डेढ़ सौ रुपये। अब ये डेढ़ सौ रुपये क्या है, जब छूट एमआरपी पर होती है तो एमआरपी होगी। अब यदि छूट नहीं दी जाती, अब छूट नहीं दी जाती तो इस पर 20% का लाभ होता, छूट नहीं दी जाती तो एमआरपी पर ही बेचते, तो 20% का लाभ का मतलब 5 से 6, 6 बराबर आपकी एमआरपी अब डेढ़ सौ रुपये होती तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस आपका क्रय मूल्य होता। तो कितने रुपए आपका क्रय मूल्य होता, क्रय मूल्य ये होता एक सौ पच्चीस। सर एमआरपी को सेलिंग प्राइस के बराबर कब करते हैं? एमआरपी को सेलिंग प्राइस के बराबर तब करते हैं जब, तब करते हैं जब डिस्काउंट दिया ही ना गया हो, जब डिस्काउंट ना दिया हो, जब डिस्काउंट ना दिया हो, ठीक है, तब करते हैं, जब डिस्काउंट ना दिया हो, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अब क्वेश्चन की लाइन बाय लाइन पढ़ते रहो और ट्राई करो कि आपसे बने। अगर नहीं बनता है तो फिर कैसे बनेगा, क्या होगा, वो सब मैं सिखाऊंगा। बेटा गोपाल आरटीआई होता है वो, है ना, अभी जवाब नहीं आया उसका।
दीवार घड़ी की घड़ी घड़ी की सूची का जो मूल्य है वो ये दे रखा है, लिस्टेड प्राइस दे रखी है आपको, यानी कि मैं कहता हूँ कि एमआरपी दे रखी है एक तरीके से बारह सौ, दी जाने वाली जो छूट है वो दस परसेंट है। अगर दस परसेंट की अगर छूट है तो कितने पर बेचोगे, वन ज़ीरो एट ज़ीरो पर। और बोला गया है कि यदि घड़ी का अंतिम मूल्य नौ सौ पैंतालीस है तो कितना और डिस्काउंट दिया गया होगा। तो मेरे पास इसको करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका मैं आपको समझा रहा हूँ कि बारह सौ रुपये अगर आपकी एमआरपी है, दस परसेंट की छूट आपने दे दी तो सेलिंग प्राइस आ गया। अब बोला जा रहा है कि फाइनल आपका सेलिंग प्राइस ये है, तो आपने कितना और छूट दिया, तो पचपन और अस्सी कितना हो जाएगा, आठ और पाँच एक सौ पैंतीस, और ये एक हज़ार अस्सी के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, तो वो एक्स्ट्रा जो डिस्काउंट है जो सत्ताईस चौके एक सौ आठ और सत्ताईस पंजे एक सौ पैंतीस, तो ये जो एक्स्ट्रा डिस्काउंट है साढ़े बारह परसेंट का, ये आपका आंसर आ गया। तो ये तो एक वो तरीका है जो कि बच्चे को अगर कुछ भी ना आता हो तो करना हो। सर क्या इसमें हम सक्सेसिव डिस्काउंट वाला केस लगा सकते हैं? सक्सेसिव डिस्काउंट आप लगा सकते हो, कैसे लगाओगे वो मैं अब आपको समझाता हूं। देखिए सक्सेसिव डिस्काउंट में कहता है कि सर एक छूट दस परसेंट की है, दस परसेंट की अगर छूट है यानी कि एक बटे दस है, यानी कि दस में एक का डिस्काउंट यानी कि नौ। दूसरी छूट एक्स से वाई मान लीजिए, ओवरऑल क्या होता है, ओवरऑल बारह सौ रुपये अगर आपकी एमआरपी है तो आप कितने में सेल कर रहे हो, नौ सौ पैंतालीस में फाइनली सेल कर रहे हो। दस का भाग दिया एक सौ बीस बार, एक सौ पाँच बार, तो कितने का डिस्काउंट है, पंद्रह का, किसके रेस्पेक्ट में, एक सौ बीस के रेस्पेक्ट में गुणा सौ, तो एक बटे आठ, साढ़े बारह परसेंट। तो कहानी बड़ी प्यारी है, हम्म ठीक है, कहानी बड़ी प्यारी है, डबल डिस्काउंट वाला केस है, ठीक है, बट आना चाहिए। देखो ये क्वेश्चन ऐसे हैं जो एसएससी तक पूछता है। अब आजकल का लेवल वैसा नहीं रहा जैसा आप सोच रहे हो, इक्का दुक्का क्वेश्चन टफ आएगा, बट पेपर में जो स्पीड मैटर करती है वो आनी चाहिए कि तुरंत आपके दिमाग में क्लिक कर जाए कि यार सक्सेसिव लगने वाला है। ठीक है भैया, चलिए सर 97 का 20 होगा, नहीं 97 का 125 आंसर है। कैसे है, 20 परसेंट का लाभ है, पांच से छह। अब एमआरपी ही आपका सेलिंग प्राइस के बराबर होती है क्योंकि डिस्काउंट नहीं दिया जा रहा है, है ना बेटा। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रहा हूं, करके दिखा दो एक बार। यहां भी वो कैलकुलेशन ही मारेगी आपको अगर मारेगी तो। इंजीनियर सोनू, मेरा फाउंडेशन बैच सबको लेना है, आपको भी लेना है, तो अपनी एप्लीकेशन पर जाकर ले सकते हो आप, है ना, वो आपको ऑफर मिल जाएगा। एप्लीकेशन अपनी quick tricks by Sahil sir है, जाकर ले लेना।
चलिए अब एक वस्तु का देखो एमआरपी दिया हुआ है बारह परसेंट की छूट, तो बारह परसेंट की छूट यानी कि सौ से एटी एट, दूसरी छूट एक्स से वाई, तो अट्ठारह हजार और चौदह हजार चार सौ चौदह पॉइंट चार, क्या बात है। दो जीरो से दो जीरो कट गया, ग्यारह से कट गया आठ बार, ग्यारह एकम ग्यारह बचे तीन, ग्यारह तिया तैंतीस, ग्यारह एकम ग्यारह और ग्यारह चौके चौवालीस। और बताओ आठ से चला जाएगा क्या? बिल्कुल चला जाना चाहिए। आठ एकम आठ बचे पाँच, आठ छिंग अड़तालीस बचे तीन, आठ तिया चौबीस, आठ आठ चौंसठ। कितने का डिस्काउंट नजर आ रहा है? पॉइंट दो, चौंसठ, सोलह पॉइंट दो। किसके रेस्पेक्ट में? एक सौ अस्सी के रेस्पेक्ट में, गुणा सौ। तो आपका आंसर आएगा नाइन परसेंट। मज़ा आ गया, मुझे तो अच्छा लगा। बस छोटी मोटी कैलकुलेशन आ सकती है, हाँ, और कुछ भी नहीं आएगा, बस गजब तरीके से सीखते जाइए। ठीक है भाई, लाइक वाइक भी करते जाया करो भाई, शर्म नहीं लगे तो तुम्हें। अगला करो, चलो अच्छा क्वेश्चन है। किसी वस्तु के मूल्य पर बीस परसेंट की छूट किसी अन्य वस्तु के मूल्य पर पच्चीस परसेंट की छूट बराबर है, तो दोनों वस्तुओं के मूल्य क्रमशः क्या होंगे? तो लॉजिकली आपको ये कंसेप्ट से करना है कि डेटा तो दिए नहीं रखा, अब ऑप्शन से चेक करोगे। बीस परसेंट की छूट पहले वाले एमआरपी पर और दूसरे वाले पर पच्चीस परसेंट की जो छूट है वो बराबर होनी चाहिए। छूट बराबर है, हाँ, ना कि सेलिंग प्राइस। तो पचम पच्चीस, पाँच चौके बीस, तो पचास और चालीस उसी रेशो में आ जाएगा। है ये रहा सी ऑप्शन, पचास और चालीस उसी प्रपोर्शन में चलेगा। अगला करके दिखाओ, चलो प्रश्न को ढंग से पढ़ना, पेपर में भी करना चाहते हो तो ये मूल मंत्र दे रहा हूं।
एक दुकानदार ने पतलून पर 25% की छूट की घोषणा कर दी कि भाई पतलून ले जाओ 25% के डिस्काउंट पर ले जाओ, पतलून ले जाओ 25% के डिस्काउंट पर ले जाओ। उमेश दुकान में गया, वह छूट के रूप में 500 रुपये बचाना चाहता था। उमेश जो है वो दुकान में गया और वह छूट के रूप में क्या करना चाहता था, 500 रुपये बचाना चाहता था। यदि प्रत्येक पतलून का मूल्य 250 रुपये है, प्रत्येक पतलून का मूल्य अगर 250 रुपये है, तो ऐसा करने के लिए उसे कितने पतलून खरीदने होंगे? ऐसा करने के लिए उसे कितने पतलून खरीदने होंगे? अब एक दुकानदार ने पतलून पर 25% की छूट की घोषणा कर दी। उमेश दुकान में गया, वह छूट के रूप में 500 रुपये बचाना चाहता था। अब 250 रुपये की एक पतलून है, ठीक है, और 25% का डिस्काउंट आप करना चाहते हो, तो मैं ये समझता हूं कि यहाँ आपको जो पैसे बचाने हैं ना, बासठ पॉइंट पाँच रुपये बचाने हैं हर पतलून पर। तो कितने पतलून खरीदने होंगे 500 रुपये बचाने के लिए? बासठ पॉइंट पाँच, पच्चीस दूनी पचास और पच्चीस पच्चीस छः सौ पच्चीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, आठ पतलून की खरीदी करनी पड़ेगी, तब जाके आपका वो एक पतलून से जो पैसा बच बन रहा है, इतना बचत हो रही है, जो डिस्काउंट की बचत है बासठ पॉइंट पाँच रुपया एक पतलून से बच रहा है, तो पाँच सौ रुपये बचाने के लिए आप बासठ पॉइंट पाँच का भाग करोगे तो आठ पतलून की आपको सेलिंग और वो करना पड़ेगा। ठीक है सर, ट्राउजर को पतलून बोलते हैं, मैंने पहली बार सुना, मेरे को नहीं पता भाई किसको क्या बोलते हैं, लेकिन ये जो है वो तो है ही। चलिए, बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट की दो क्रमागत छूट की एकल छूट क्या है? तो इसका एक फॉर्मूला होता है D one plus D two minus D one into D two बटे सौ। तो बीस प्लस का पंद्रह माइनस बीस गुणा पंद्रह बटे सौ, तो 35 में से अगर तीन चले जाएंगे तो 32 परसेंट की एकल छूट नजर आएगी। और अच्छी परसेंटेज है तो इसी तरीके से फॉर्मूला लगाना है, अगर अच्छी परसेंटेज है तो ठीक है, अगर बुरी परसेंटेज होती तो फिर रेशो से करते हैं अपन, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है, अच्छी परसेंटेज है तो एकल छूट बताइए। चलिए कोई बच्चे और भी बेसिक जानना चाहते हैं तो मैं उनको पर्सनली रिकमेंड करता हूं कि अगर आप आने वाले टाइम में टेक्नीशियन दे रहे हो, एनटीपीसी दे रहे हो, ग्रुप डी दे रहे हो, एनटीपीसी के दो लेवल हो रहे हैं उनको दे रहे हो, तो आप लोगों को फाउंडेशन ज्वाइन कर लेना ज़रूरी क्यों है, क्योंकि आप लोगों के जितने भी और कॉन्सेप्ट्स हैं वो भी रिवाइज हो जाएंगे। हाँ ठीक है, चलिए तो 40 प्लस 30 माइनस 40 गुणा 30 बटे 100, तो ये हो गया सर 70 में से अगर आपका 12 चला गया तो 70 में से 12 चला गया तो 58 परसेंट आपका प्रॉफिट वो आ जाएगा, डिस्काउंट आ जाएगा, ओवरऑल डिस्काउंट जिसको हम बोलते हैं, है ना, क्यूमुलेटिव डिस्काउंट जिसको हम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन फिर से आपके सामने है, बताओ एकल छूट क्या होगी। अभी दो वाला फॉर्मूला आप इजीली लगा पा रहे हो।
हाँ, रीजनिंग भी है।
25 परसेंट और 10 परसेंट की दो छूट दी जा रही हैं तो एकल छूट क्या होगी? 25 प्लस 10 35, 25 गुणा 10 बटे 100, अब 35 में से ढाई चले गए तो 32.5, ये आपका एक डिस्काउंट हो जाएगा। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलती है, Telegram math by Sahil sir, Telegram quick tricks by Sahil sir official. अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, ये लीजिएगा एक बार करके दिखाओ। अब यहां पर आपको क्या करना है, अब डेटा मैनेजमेंट आना चाहिए थोड़ा सा।
एक दुकानदार दो हजार रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु बीस परसेंट और पंद्रह परसेंट की क्रमिक छूट देता है, वह वस्तु को किस मूल्य पर बेचता है बताओ। तो देखो अब यहाँ आपके पास एक लॉजिक ये है कि 20 प्लस पंद्रह माइनस का 20 गुणा पंद्रह बटे सौ, तो आप यहाँ से एक तो ये कंसेप्ट लगा सकते हो कि सर जी बत्तीस परसेंट का डिस्काउंट आ रहा है, यानी कि दो हज़ार का डायरेक्टली आप निकाल सकते हो कितना, अड़सठ परसेंट, और अड़सठ परसेंट जैसे ही आप निकालोगे तो आपका आंसर बन जाएगा तेरह सौ साठ रुपया। एक तो ये तरीका आपका हो गया, ठीक है बॉस, इसमें कोई किसी को दो राय नहीं होनी चाहिए, क्लियर है सर। दूसरा, दूसरा तरीका है कि भाई बीस परसेंट का एक डिस्काउंट है, तो बीस परसेंट को हमने बोल दिया भाई एक बटे पाँच होता है, पंद्रह परसेंट को हम जानते हैं कि तीन बटे बीस होता है। अभी ये किसी से और मतलब ऐसा नहीं है कि आपको नहीं पता है, पता होना चाहिए। पाँच में अगर एक का डिस्काउंट यानी कि चार, बीस में अगर तीन का डिस्काउंट यानी कि सत्रह, तो यहाँ मैं ये कह सकता हूँ अगर ये सौ है और ये सिक्सटी एट है तो सौ बराबर अगर आपका टू थाउजेंड है तो यहाँ से आपका बीस से गुणा हो जाएगा, आंसर फिर से ये आने वाला है। तो ये रेशो वाला मेथड है, ये आपका डायरेक्ट वाला मेथड है। बत्तीस परसेंट की डिस्काउंट दोगे तो अड़सठ परसेंट पर ही तो बेचोगे, तो वही कहानी है, ठीक है। हाँ, अगला प्रश्न, अब ये आपके सामने क्वेश्चन है, ये सेम उसी तरह का है कि दूसरी छूट पूछ ले या अतिरिक्त छूट पूछ ले, दोनों की बात बराबरी है। करिए। पिचहत्तर सौ रुपये अंकित मूल्य वाली एक वस्तु के दो लगातार छूटे हैं, दस परसेंट यानी कि दस से नौ, दूसरी छूट हो जाएगी एक्स से वाई, यानी कि ये हो गया पिचहत्तर सौ और पिचहत्तर सौ और ये हो गया पचपन सौ पाँच, ठीक है। तो यहाँ जीरो से आपने जीरो काट दिया, तीन से काट देंगे तीन बार, तीन एकम तीन, तीन अट्ठे चौबीस, तीन तिया नौ, तीन पंजे पंद्रह, और ठीक है। अब ये कितना हो जाएगा सर, सात तिया इक्कीस और पाँच तिया पंद्रह, बाईस सौ पचास, बाईस सौ पचास, अठारह सौ पैंतीस, पैंसठ, उन्नीस सौ। दूसरा डिस्काउंट किस पर आ रहा है, बाईस सौ पचास माइनस अठारह सौ पैंतीस, दस में से पाँच गया तो पाँच, चार में से तीन गया तो एक, चार सौ पंद्रह।
ठीक है, पाँच चौके बीस, पचम पच्चीस, ठीक है भाई, और पनट्टे चालीस, पाँच तिया पंद्रह, जीरो से काटा जीरो, पनम पैंतालीस, पाँच दूनी दस, तो ये हो गया सर जी वन सिक्सटी सिक्स बटे नौ। अब देखो भाई यही आ रहा है क्या, कुछ अप्रोक्सीमेटली आंसर आएगा क्या? हाँ भाई देखो ऐसे ही क्वेश्चन है, वन सिक्सटी सिक्स अपॉन दस आ रहा हो तो बढ़िया है। नौ एकम नौ, बच्चे कितने हैं अपने पास सात, नौ आठ बहत्तर, अट्ठारह परसेंट के आसपास डिस्काउंट बन रहा है। आप लोगों का भी ये बन रहा है क्या, अट्ठारह परसेंट के आसपास? सर नौ कहाँ से आया है, नौ कहाँ से आया? ये ये दस परसेंट का डिस्काउंट है ना यार, पहली दस परसेंट की थी, हम्म, अठारह परसेंट के आसपास आ रहा है ना, ठीक है, मतलब अपना ठीक है, कैलकुलेशन गलत हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलिए बच्चा ये कह रहा है सर आप, आपको आसान, जिन बच्चों को आसान लग रहा है वो हाथ खड़े करें कि बहुत आसान लग रहा है सर, इससे तो पेपर निकल ही जाना है, तो अच्छी बात है भाई, इसमें बुरी बात कुछ भी नहीं है। रामू ठाकुर नाम से बच्चा एक, अच्छी बात है बेटा, लेकिन लेवल यही है एएलपी का आपके, है ना। हाँ, अब ये आपको अगर लगता है कि कॉन्फिडेंस है, ये आपको चैलेंज नहीं कर रहा है, तो ये चैप्टर आपको आता है। अगर ये चैप्टर आपको नहीं आ रहा होता तो ये ही चीजें आपको चैलेंज कर रही होती, ठीक है। हाँ, तो अच्छी बात है, अच्छ, मैं तो कोई खुशी मनाता हूं इस चीज में कि अगर स्टूडेंट कर पा रहा है तो अच्छी बात है, लेकिन आएगा यही लेवल ही। हाँ, अब ये कहकर एएलपी का कहकर मैं आपको कैट लेवल के क्वेश्चन नहीं करवा सकता, उससे क्या होती है फिर, फिर वो ट्रस्ट खत्म हो जाता है ना। एग्जाम ओरिएंटेड चीजें लेकर चलो हमेशा, बच्चा के सिलेक्शन देने से पर्पज है मेरा, ठीक है। हाँ, तो चीजें आपको क्लियर हो गई। अब यहां तक आज हम कर रहे हैं 106 तक, उसके साथ साथ 107 नंबर से लेकर आगे के जो क्वेश्चंस हैं वो हम आपके सामने कल करेंगे, और ये हो गया अपना 120 तक, ठीक है। ओके, टेस्ट सीरीज लेना चाहते हो तो आप रेलवे की टेस्ट सीरीज ले सकते हो, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज अलग एप्लीकेशन है उसके ऊपर से। फ्री जो क्लासेस चल रही हैं एक्सप्रेस बैच में, 9 बजे, 10 बजे, 11 बजे चलती हैं। 9 बजे आपकी साइंस, 10 बजे आपकी रीजनिंग और 11 बजे आपकी क्या होती है, मतलब आपकी मैथ्स होती है। आपके लिए जो मिक्स प्रैक्टिस चलती है एग्जाम वाली, फीलिंग वाली, वो सीटीएम 3 बजे, सीटीआर 6 बजे और सीटीएस 10 बजे होता है। ये रेगुलर फॉलो करो आप, बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है। रेगुलर फॉलो करो, बहुत अच्छा लगेगा। सीटीएम होता है 3 बजे, बहुत डेली प्रैक्टिस होती है, वहां पे आओ जिनको आता है। मैथ बाय साहिल सर ये टेलीग्राम चैनल है। अब जो बच्चे बिल्कुल बेसिक से तैयारी करना चाहते हैं, रेलवे के साथ साथ आप और भी एग्जाम को टारगेट करना चाहते हो, तैयारी एक बार ही होती है। देखो आप हर एग्जाम के लिए अलग-अलग नहीं भाग सकते। अगर आप हर एग्जाम के लिए अलग-अलग भागोगे तो आप अपना टाइम, पैसा और अपना दिमाग तीनों वेस्ट कर रहे हो। हाँ, आप लोगों को काम करना है अपने कॉन्सेप्ट पर, कॉन्सेप्ट पे काम आपके फाउंडेशन में आपको होगा और कहीं नहीं हो सकता। तो ऐसा बैच पढ़ो जिससे कि आप लोगों को कुछ सीखने को मिले।
और उसके बाद आपको ये लगे कि बस इतना ही होता है, क्योंकि कई लोग फाउंडेशन लिखकर, कई लोग फाउंडेशन लिखकर आपको बेवकूफ बना सकते हैं, क्योंकि फाउंडेशन की एक्चुअल वैल्यू उन्हें नहीं पता है। तो आप लोग ये ध्यान रखना कि मैथ फाउंडेशन बैच जो असली फाउंडेशन है वो ये बैच आपके सामने है। चाहे तो आप अपने बच्चों से, मतलब जो अपने स्टूडेंट्स हैं उनसे पूछिए आप एक बार। इस बैच से आपके सारे एग्जाम कवर हो जाएंगे, आपको दोबारा पैसा कभी खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये मेरा वादा आप लोगों से हमेशा रहेगा। 699 का ये बैच अभी ऑफर में चल रहा है, आप इसे ले सकते हैं। क्या हो चुका है, सिंप्लीफिकेशन से लेकर रेस तक अर्थमेटिक में मैंने कवर किया। नंबर सिस्टम मेरा अभी लाइव चल रहा है। आप जुड़ोगे तो आपको आज से एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, आज से एक साल की वैलिडिटी। पुरानी सारी video, notes, PDF, recorded classes सब कुछ मिलने वाली है। अभी एडवांस मैथ पूरा बाकी है, वो आराम आराम से करवा रहे हैं अपन, कोई जल्दबाजी नहीं कर रहे, उसलिए उस बैच की वैल्यू है। ठीक है, quick tricks by Sahil sir application पर ये आपको मिलेगा। साथ के साथ एक बैच है आरआरबी बैच, जहां सारी सब्जेक्ट आपको मिलेंगी। आप मैथ पढ़ना चाहते हैं, जीके जीएस पढ़ना चाहते हैं, रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग पढ़ना चाहते हैं, वो सब कुछ आपको अपनी application quick tricks by Sahil sir application पर मिलने वाला है। आरपीएफ, एएलपी, एनटीपीसी, ग्रुप डी सबके लिए। ठीक है, तो general science foundation, reasoning foundation, Aadhaar GK foundation, ये सब अलग अलग भी आप ले सकते हो। तो पेड कोर्स में आप जाइए, आरआरबी बैच लेना है आरआरबी में लीजिए, इंडिविजुअल मैथ का बैच लेना है इंडिविजुअल मैथ का लीजिए। कूपन आपको छह सौ रुपए का ऑफर आरआरबी में मिलेगा, सिक्स हंड्रेड रुपीज का ऑफर आपको आरआरबी में मिल रहा है और हंड्रेड रुपीज का ऑफर आपको आपकी इंडिविजुअल बैच में मिल रहा है। तो जाकर आप जुड़िए, अच्छा सब अच्छा पढ़ाते हैं, कंटेंट एक नंबर सॉलिड है। और कोई अगर क्वेरी है तो इस नंबर पर आप कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हो अगर है तो। ठीक है, चलिए, तो quick tricks by Sahil sir application पर आप जुड़िए आज ही और कोर्सेज के साथ जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए रेगुलर क्लासेस के लिए। ठीक है, चलिए, तो जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। हाँ, तो आप अपना ध्यान रखो, पढ़ाई करते रहो, टेंशन बिल्कुल मत लो। चीज़ें आप लोगों के लिए जितनी भी बेटर हो सकती हैं वो मैं करने की कोशिश कर रहा हूँ, और जो मैं पढ़ा रहा हूँ वही सब आपको बहुत मदद करेगा एग्जाम निकालने के लिए। Take care, bye bye.